Hello everyone, welcome back to this playlist of machine learning techniques. और आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है naive Bayes classifier. तो सबसे पहले समझते हैं कि naive Bayes classifier होता क्या है। Naive Bayes classifier जो है ये बेसिकली आपका एक प्रोबेबिलिस्टिक machine learning मॉडल है जिसको हम क्लासिफिकेशन के टास्क के लिए यूज़ करते हैं। अब प्रोबेबिलिस्टिक machine learning मॉडल है तो सीधी सीधी बात है कि हम प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड जो है कुछ मैथमेटिकल एस्पेक्ट्स का यूज़ करेंगे। तो इसके अंदर जो है वो प्रोबेबिलिस्टिक मैथमेटिकल एस्पेक्ट जिनकी हम बात कर रहे हैं वो आते हैं हमारे Bayes Theorem से। और Bayes Theorem का इंट्रोडक्शन, Bayes Theorem की डिटेलिंग जो है मैं मेरी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। अब इस क्लासिफिकेशन टास्क के लिए जो है हम Bayes classifier का यूज़ करते हैं और स्पेसिफिकली Naive Bayes classifier का यूज़ करते हैं। इस क्लासीफायर का जो क्रक्स है, इस क्लासीफायर का जो बेस है वो है हमारा Bayes Theorem. अब Naive Bayes classifier जो है ये बेसिकली आपका एक कलेक्शन है किस चीज़ का, क्लासिफिकेशन एल्गोरिदम्स का। यानी कि यहाँ पे जो है हम एक सिंगल algorithm की बात नहीं करते हैं, family of algorithms, collection of algorithms की बात करते हैं। अब एक कलेक्शन ऑफ algorithm जिनकी हम बात कर रहे हैं ये वो एल्गोरिदम्स हैं जो एक कॉमन प्रिंसिपल को शेयर करती हैं। कॉमन प्रिंसिपल को शेयर करने का मीनिंग है ये जो कलेक्शन ऑफ क्लासिफिकेशन एल्गोरिदम्स है इन सभी का एक सिंगल गोल है, कॉमन प्रिंसिपल है कि हमें ये अचीव करना है। तो जब बहुत सारी एल्गोरिदम्स जिनका कॉमन एक गोल होगा, कॉमन एक प्रिंसिपल होगा, तो उन एल्गोरिदम्स को जब हम कंबाइन कर लेते हैं तो एक पावरफुल algorithm जनरेट होती है जिसका नाम है हमारा Naive Bayes classifier. अब ये एल्गोरिदम जो कॉमन प्रिंसिपल शेयर कर रही हैं इनके अंदर जब हम डेटा सेट प्रोवाइड करते हैं तो उस डेटा सेट के अंदर जो भी हमारे पेयर होते हैं फीचर्स के, यानी कि जो भी हमारे वेरिएबल्स होते हैं जिनको हम क्लासीफाई करते हैं, वो जितने भी वेरिएबल्स जो हैं वो आपस में जो है इंडिपेंडेंट होते हैं। इंडिपेंडेंट होने का मीनिंग है कि वो एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करते। तो इस Naive Bayes classifier के अंदर एक वर्ड है नेव। अब नेव जो है उस नेव का मीनिंग है हमारा एजम्पशन। तो इस algorithm के अंदर जो है एक एजम्पशन हम मान के चलते हैं बिफोर इम्प्लीमेंटिंग कि जो हमारा Naive Bayes का एजम्पशन है वो हमारा ये कहता है कि जितने भी हमारे फीचर्स हैं, जितने भी हमारे वेरिएबल है किसी प्रॉब्लम के अंदर, किसी डेटा सेट के अंदर, वो सभी जो है इंडिपेंडेंट होंगे। अब इंडिपेंडेंट होने का मीनिंग है कि वो जो है हमारे आउटकम, यानी कि जो सॉल्यूशन हम जनरेट करना चाहते हैं, जो आउटपुट हम अचीव करना चाहते हैं किसी प्रॉब्लम का, या फिर मैं बोल सकता हूँ जो क्लासिफिकेशन टास्क हम अचीव करना चाहते हैं उस डेटा सेट में से, तो उसके लिए जितने भी हमारे वेरिएबल्स हैं, जितने भी हमारे फीचर्स हैं, वो सभी जो है इक्वल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड करते हैं टू द आउटकम।
अब यहाँ पे एक स्पेसिफिकली एक नोट करके मैंने एक चीज़ मेंशन की है कि जहाँ पे भी इस अजम्पशन की मैंने बात की, जो अजम्पशन, जो एस्पेक्ट मैंने आपको बताया अजम्पशन का naive Bayes algorithm के अंदर, ये जो है हमारी रियल वर्ल्ड सिचुएशन के अंदर जनरली फिट नहीं होता है। अब ये क्यों फिट नहीं होता है? Because जितनी भी हमारी रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हैं जहाँ पे हम machine learning को इम्प्लीमेंट करेंगे, जहाँ पे हम naive Bayes classifier algorithm को इम्प्लीमेंट करेंगे, वहाँ पे जो है ये एजम्पशन हमारी हर जगह पे फिट नहीं होगी, हर जगह पे सही नहीं होगी, because her problem के अलग-अलग डेफिनेशंस होते हैं, अलग-अलग पैरामीटर्स होते हैं। तो Bayes Theorem की मैंने बात की कि Naive Bayes classifier के अंदर हम Bayes Theorem का यूज़ करते हैं, और छोटा सा ओवरव्यू फिर से हमारे Bayes Theorem के फॉर्मूला का, और ये वो हमारा Bayes Theorem का फॉर्मूला है जो कि हम यूज़ करते हैं। अब इसके अंदर जो हमारा x है वो हमारा क्या है, फीचर्स है, पैरामीटर्स है, वेरिएबल्स है जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। अब Naive Bayes classifier के अंदर हमें क्या करना है, क्लासिफिकेशन करनी है, यानी कि कुछ प्रिडिक्ट करना है, कुछ क्लासीफाई करना है। तो उसके लिए जो है मल्टीपल पैरामीटर्स हो सकते हैं। तो ये जो x है ये हमारा मल्टीपल पैरामीटर्स है, मल्टीपल फीचर्स है। अब ये चीज़ आपको अभी यहाँ पे इस मोमेंट पे नहीं समझ आएगी, बट ये हमारा मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है और इस वीडियो के अंदर जब मैं लास्ट में आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा तो आपको कंप्लीट Naive Bayes classifier के जो मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है, जो टेक्निकल कॉन्सेप्ट है, वो क्लियर हो जाएंगे। तो x हमारा क्या है, मल्टी वेरिएबल फीचर है, यानी कि बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारे फीचर्स हैं जो कि क्लासिफिकेशन में हेल्प करेंगे। ये जो हमारा कैपिटल X है ये क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ पैरामीटर्स है। तो इन कॉम्बिनेशन ऑफ पैरामीटर्स को जो है हमने इस फॉर्मूला के अंदर जो है हमारा एक्सपेंड कर दिया, और ये जो हमारा जनरल फॉर्मूला था P of y over x, ये अब हमारा क्या बन गया, एक्सपेंड होने के बाद एक जनरल इस तरीके का फॉर्मूला बन गया। अब दिखने में ये बहुत ही बड़ा फॉर्मूला लगता है, बट अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखेंगे तो नॉर्मली हमने क्या किया है, इस x की ये जो मल्टीपल वैल्यूज़ थी, मल्टीपल कंडीशंस थी, उनको जो है इस फॉर्मूला के अंदर रिप्लेस कर दिया है। अब इसके अंदर आप देखेंगे ये जो हमारा डिनोमिनेटर है p of x one, x two, p of x of n, यानी कि जितनी भी हमारी मल्टी वेरिएबल्स है, पैरामीटर्स है, फीचर्स है, इन सभी की वैल्यू हमें पता है। तो जिसकी वैल्यू हमें पता है उसे हम कांस्टेंट मानते हैं, और हम जो है इस फॉर्मूला के अंदर जो है इस नीचे वाली लाइन को यानी कि p of x को यानी कि डिनोमिनेटर को हम रिमूव कर सकते हैं। अब ये प्योरली साइंटिस्ट की चॉइस होती है या फिर मैं बोल सकता हूँ प्रोग्रामर्स की चॉइस होती है कि वो इसे रिमूव करना चाहते हैं या नहीं।
अब एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कि किस तरीके से हम Naive Bayes classifier को इम्प्लीमेंट करते हैं। अब मान लीजिए ये हमारे पास एक डेटा सेट है जिसके अंदर हमारे पास क्या है, चार फीचर्स हैं। पहला फीचर एनिमल्स का, जो कि हमारे पास नंबर ऑफ एनिमल्स को डिनोट करता है। दूसरा साइज ऑफ एनिमल की उस एनिमल का साइज क्या है। थर्ड फीचर है बॉडी कलर, उस एनिमल का जो है हमारा बॉडी कलर क्या है। तो यहाँ पे मल्टीपल कलर्स जो है वो प्रोवाइडेड है डेटा सेट के अंदर। और इन तीनों सरकमस्टांसेस के बेस पे, यानी कि एनिमल डेटा सेट के बेस पे, साइज ऑफ एनिमल पैरामीटर के बेस पे और बॉडी कलर के बेस पे जो है हमें प्रिडिक्ट करना है क्या हम उन एनिमल्स को पेट कर सकते हैं, यानी क्या हम उन एनिमल्स को पाल सकते हैं, are those animal petable और नॉट, यानी कि इसका जो है हमें आउटपुट देना है can we pet them, yes और नो। तो इन तीन कंडीशंस के बेस पे जो है हमें कुछ प्रिडिक्ट करना है। ये जो हमारा जनरल फॉर्मूला था उसके अंदर लेफ्ट हमारा क्या था, posterior probability, P of X over C क्या था, लाइकलीहुड, पी ऑफ सी था हमारा क्लास प्रायर प्रोबेबिलिटी और पी ऑफ एक्स था हमारा प्रिडिक्ट प्रायर प्रोबेबिलिटी। अब प्रिडिक्टर प्रायर प्रोबेबिलिटी को हमने जो है रिमूव कर दिया था बिकॉज वो कांस्टेंट टर्म थी, हमें उनकी वैल्यू पता थी। तो जनरल जो हमारा फॉर्मूला जो अब हम इम्प्लीमेंट करेंगे Naive Bayes algorithm के अंदर, Naive Bayes classifier के अंदर, वो हमारा ये सामने आया था, जो कि जनरल एक Bayes Theorem का एक्सटेंशन है। जैसा कि अभी मैंने कहा था कि Naive Bayes classifier के अंदर हम एक एजम्पशन करते हैं कि जितने भी हमारे फीचर्स हैं वो इंडिपेंडेंट होते हैं, यानी कि उनका कंट्रीब्यूशन आउटकम में इक्वल होता है। तो जो हमारे यहाँ पे तीन पैरामीटर्स हैं, एनिमल, साइज ऑफ एनिमल और बॉडी कलर, उन तीनों की प्रोबेबिलिटी जो है हमने सेपरेटली यहाँ पे कैलकुलेट कर ली। अभी प्रोबेबिलिटी नॉर्मल कैलकुलेट की है कि इन थर्टीन नंबर ऑफ रोज में, यानी जो हमारे पास थर्टीन डेटा सेट का रो अवेलेबल है, इसमें से डॉग कितने हैं, रैट कितने हैं, काउ कितने हैं, इस तरीके से जो है हमने उन तीनों की यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर ली। इसी तरीके से साइज ऑफ एनिमल की हमने यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट की है, बॉडी कलर की हमने प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट की है, और इन तीनों की प्रोबेबिलिटी को कंबाइन करके क्या वो पेटेबल एनिमल है या नहीं, उसकी जो है एक ओवरऑल प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट की है येस और नो की। अब यहाँ पे जो है अब हमें टेस्ट करना है, यानी कि अब हमने उस डेटा सेट से हमारी मशीन को ट्रेन कर दिया, हमारी algorithm के अंदर वो डेटा सेट फीड कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक टेस्ट केस प्रोवाइड करेंगे, यानी कि एक हाइपोथेसिस प्रोवाइड करेंगे, और उसके बेस पे जो है हम क्या करेंगे, हमारी Naive Bayes classifier से जो है एक कुछ आउटपुट प्रिडिक्ट कराएंगे, कुछ क्लासीफाई कराएंगे। अब सपोज टेस्ट केस जो मैंने यहाँ पे हमारी algorithm को, हमारी मशीन को प्रोवाइड किया, वो हमने प्रोवाइड किया है काउ मीडियम ब्लैक, यानी कि एनिमल हमारी काउ होगी, साइज ऑफ एनिमल उसका मीडियम होगा और कलर होगा ब्लैक। अब इन तीन सरकमस्टांस के बेस पे हमारी मशीन को प्रिडिक्ट करना है कि क्या हम उस टेस्ट केसेस के बेस पे प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि क्या वो हमारा एनिमल पेटेबल है या नहीं। तो प्रोबेबिलिटी हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए दो प्रोबेबिलिटी हो सकती है, या तो उन टेस्ट केसेस के बेस पे हम ये प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करें कि वो एनिमल हमारा पेटेबल है या फिर वो एनिमल हमारा पेटेबल नहीं है। अब ये दोनों जो प्रोबेबिलिटी है ये कैलकुलेट होंगी किस पे, टेस्ट केस पे। तो यहाँ पे दो प्रोबेबिलिटी हमने कैलकुलेट की है, P of yes over test and P of no over test. अब हमें जो है कैलकुलेट करना है कि क्या वो पेटेबल है या नहीं है। हम जब भी बता सकते हैं जब हमारे पास कंपैरिजन होगा कि 60% पेटेबल है, 40% पेटेबल नहीं है। तो उन दो सरकमस्टांसेस, उन दो कंडीशन के बेस पे ही जो है हमारी machine learning प्रिडिक्ट कर सकती है कि वो एनिमल पेटेबल है या नहीं। तो P of yes over test का जो हमारा फॉर्मूला है जनरल जो हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया था Bayes Theorem की हेल्प से, इस फॉर्मूला को जो है अब हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे। जैसे ही हम इम्प्लीमेंट करते हैं तो पी ऑफ एनिमल क्या होना चाहिए, काउ होना चाहिए, पी ऑफ साइज क्या होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए, और पी ऑफ कलर क्या होना चाहिए, ब्लैक होना चाहिए। अब ये तीनों चीज़ येस होंगी तभी जो है हमारा क्या निकलेगा, लाइकलीहुड की जो हमारी प्रोबेबिलिटी है वो कैलकुलेट होगी। और इनटू में क्या होगा, प्रोबेबिलिटी ऑफ येस। अब प्रोबेबिलिटी ऑफ येस क्यों होगा, बिकॉज हम क्या कर रहे हैं, ये तीनों चीज़ें होंगी, येस होंगी तभी जो है हम क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं हमारी प्रोबेबिलिटी को। तो ये इन तीनों की जो वैल्यूज़ है वो हमने कहाँ से निकाली, वो हमने इस डेटा सेट से, इस प्रोबेबिलिटी के डेटा सेट से एक्सट्रैक्ट आउट कर ली। और जब हमने उन वैल्यूज़ को यहाँ पे कैलकुलेट किया तो हमारी प्रोबेबिलिटी आई 0.0200, यानी कि 0.02 जो है हमारी प्रोबेबिलिटी है कि जो हमारा टेस्ट केस हमने प्रोवाइड किया है एनिमल काउ का, साइज मीडियम का और कलर ब्लैक का, उसका जो है आंसर या उसका आउटपुट हमें मिलेगा येस, उसकी प्रोबेबिलिटी है 0.02। इसी तरीके से जब हम नो की कैलकुलेट करेंगे तो उसकी प्रोबेबिलिटी हमें मिली 0.0079। तो जब हमारी machine probability of yes over test और probability of no over test की दोनों वैल्यूज़ को कंपेयर करेगी तो उसे मिलेगा क्या यहाँ पे, उसे यहाँ पे आउटपुट मिलेगा कि probability of yes over test की जो प्रोबेबिलिटी है, जो वैल्यू है वो ज़्यादा है। और जब हमारी येस या नो किसकी भी वैल्यू ज़्यादा होगी तो उसके बेस पे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा आउटपुट है येस और नो के टर्म्स में। तो इस तरीके से जब हमने एक नया टेस्ट केस प्रोवाइड किया हमारी मशीन को तो उसने हमें एक आउटपुट दे दिया येस, यानी कि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी येस की ज़्यादा है। तो हमारी मशीन ने क्लासीफाई कर दिया, हमारी मशीन ने प्रिडिक्ट कर दिया कि हम क्या कर सकते हैं इस टेस्ट केस पे जहाँ पे हमारी एनिमल काउ है, कलर ब्लैक है और साइज़ मीडियम है तो वो एनिमल जो है हमारा पेटेबल है, यानी कि जो हमारा आउटपुट आना चाहिए, जो हमारा सॉल्यूशन आना चाहिए कैन वी पेट दैम का, उसका आउटपुट हमें मिलेगा येस। Thank you.